Hello friends, this is Nilopher Neha Khan. तो आज हम बात करेंगे CDP के chapter-4 के बारे में, जो है socialization process, समाजीकरण की प्रक्रिया। मतलब समाजीकरण किस प्रकार होता है, क्या-क्या इसके एलिमेंट्स होते हैं, ये सारा हम आज डिस्कस करेंगे इस चैप्टर में। और ये हमारी पूरी सीरीज चल रही है CDP के चैप्टर वाइज, जिसमें कि आई बटन में अगर आप चेक करेंगे तो इसके 3 चैप्टर मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, वो मैंने दे रखे हैं। और मेरी सलाह आपको यही रहेगी कि आप, अ, चैप्टर वाइज ही करते जाएं ताकि कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होते हुए आ जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले सबसे पहले, अ, समझते हैं कि समाजीकरण क्या होता है। तो समाजीकरण का अर्थ होता है, देखिए, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। बिना समाज के किसी भी मानव का सर्वांगीण विकास नहीं हो सकता। जब बालक जन्म लेता है तो वह ना तो सामाजिक होता है ना असामाजिक, लेकिन समाज में रहकर वह सामाजिक बनता है और सामाजिक मान्यताओं और रीति रिवाजों को अपने जीवन में स्वीकार करता है और वह इन मान्यताओं का अनुपालन करने लगता है और उसी के अनुसार उसका समाज के प्रति व्यवहार करना शुरू कर देता है। अब देखिए समाजीकरण क्या है। पहली बात तो, अ, जो मनुष्य है, जो प्राणी है, वो एक सामाजिक प्राणी है। क्यों? क्योंकि हर वक्त वो समाज के बीच में रहता है, सामाजिक और समाज की, ए, समाज से बहुत चीज़ें सीखता है, समाज की मान्यता। अब देखिए जब बच्चा जन्म लेता है, हम्म, तो ना तो वो, ए, ये जानता कि सामाजिक क्या है, मतलब समाज क्या है, लोग क्या हैं, ये कुछ नहीं जानता। लेकिन धीरे धीरे जैसे ही वो बड़ा होता रहता है, होता रहता है, तो वो एक सामाजिक प्राणी बन जाता है। क्यों? क्योंकि वो समाज के बीच में रह रहा है, उनसे इंटरेक्शन कर रहा है, उनसे चीज़ें सीख रहा है, हैं। तो जब आपसे क्वेश्चन पूछा जाए एक इस तरीके से कि अगर, अ, कोई, अ, जब बालक जन्म लेता है तब वह सामाजिक होता है या असामाजिक, तो इसमें आंसर आपका यही होगा कि जब बालक जन्म लेता है तो ना वो सामाजिक होता है ना असामाजिक, लेकिन समय के साथ, समय के बीतते बीतते वो सामाजिक बन जाता है। और किसी भी मनुष्य के सर्वांगीण विकास के लिए सामाजिक प्रक-, समाजीकरण की प्रक्रिया बहुत महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि अगर उसका समाजीकरण, वो लोगों से इंटरेक्शन नहीं कर पाएगा, लोगों से बातचीत नहीं कर पाएगा, तो उसका जो एक विकास है ना, विकास की गति धीमी हो जाएगी, वो अपना वो क्या विकास सही से नहीं कर पाएगा। तो इसलिए बहुत ज़रूरी भी माना जाता है। और जैसे समाज में वो रहता है, कोई भी बालक जिस प्रकार के समाज में रहेगा उसी तरीके का बिहेवियर करने लग जाता है। जैसे किसी के पास कोई अगर सभ्य समाज में रह रहा है तो उसकी मेंटेलिटी भी अच्छी होगी, नैतिक शिक्षा उसके पास होगी, अच्छी अच्छी चीज़ें सीखेगा। लेकिन जहाँ कोई असभ्य समाज में रह रहा है तो उसको, अ, चीज़ों को समझने में उस, उसका एक अलग पॉइंट ऑफ व्यू होगा उस सामाजिकता को समझने में, और वो उसी के ही प्रति व्यवहार करना शुरू कर देता है।
चलिए तो अब डिस्कस कर लेते हैं, कुछ मनोवैज्ञानिकों ने समाजीकरण की परिभाषाएं दी हैं तो एक बार उन्हें देख लेते हैं। ग्रीन के अनुसार समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक सांस्कृतिक विशेषताओं, आत्मगौरव और व्यक्तित्व को प्राप्त करता है। देखिए समाजीकरण ग्रीन के अनुसार है कि जो व्यक्ति अपना जो समाज में एक व्यक्तित्व स्थापित करता है उसी को ही समाजीकरण कहा गया है। अब हार्लॉक के अनुसार देख लेते हैं, थोड़ी सी स्पेलिंग मिस्टेक हो, हो जाती है तो थोड़ा कॉर्पोरेट कीजिएगा, वो अपने आप एरर्स ले लेता है, ठीक है, तो सॉरी फॉर that, but थोड़ा कोशिश कीजिएगा कि स्पेलिंग्स को ना देखते हुए आप इसे समझने में ध्यान दें। हार्लॉक के अनुसार सामाजिक विकास का अर्थ है, अर्थ उस योग्यता को अर्जित करना है सामाजिक प्रत्यक्षाओं के अनुसार व्यवहार किया जा सके। अब देखिए हार्लॉक ने क्या कहा है कि सामाजिक सामाजिक विकास का अर्थ है उस योग्यता को अर्जित करना जो सामाजिक प्रत्यक्षताओं के अनुसार व्यवहार किया जा सके, मतलब जो समाज में मान्य हो, ठीक है, जैसे कि आ, एक तरीके से नैतिक व्यवहार, जो चीजें समाज में मान्य नहीं होंगी उन चीजों को स्वीकार नहीं किया जा सकता। तो हार्लॉक कहते हैं कि सामाजिक विकास का अर्थ है उस योग्यता को अर्जित करना जो समाज में योग्य, समाज में मान्य हो। मतलब जैसे कि चोरी करना हमारे किसी भी समाज में स्वीकार नहीं किया जाता, ठीक है, तो ये क्या है, ये समाज के विरुद्ध एक तरीके की भावना है, ठीक है। तो जो मान्य हो, मान्य कैसी कि बड़ों का आदर करना, दो छोटों से प्यार करना, ये क्या चीज़ है, ये मान्य है, स्वीकार की जा सके। तो हार्लॉक कहते हैं कि कि ऐसी, ऐसा विकास करना खुद के अंदर जो समाज में मान्यता प्राप्त हो, मतलब समाज के लोग उसे स्वीकार कर सकें। रॉस के अनुसार समाजीकरण सहयोग करने वाले व्यक्तियों में हम भावना का विकास करता है और उनमें एक साथ कार्य करने की इच्छा तथा क्षमता का विकास करता है। अब देखिए रॉस कहते हैं कि समाजीकरण सहयोग करने वाले व्यक्तियों में, देखिए समाजीकरण में क्या होता है रॉस के अनुसार कि व्यक्ति पहले तो सिर्फ अपने ऊपर ध्यान देता है, लेकिन जैसे ही वो सामाजिक सामाजिक हो जाता है, है समाजीकरण उसके अंदर विकसित हो जाता है, तो उसमें एक हम की भावना विकसित हो जाती है जिसमें कि वो सबको साथ लेके चलता है, ठीक है। तो कार्य करने की और सबको साथ लेके सबकी क्षमताओं के अनुसार कार्य करने की और इच्छा क्षमता इन सबको लेकर साथ में कार्य करने की क्षमता को विकसित करता है समाजीकरण। अब देखिए समाजीकरण को प्रभावित करने वाले कारक, देखिए समाजीकरण को प्रभावित करने वाले कारक बहुत सारे हैं, हम्म, जिसमें कि तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, एक परिवार, पड़ोस और विद्यालय। देखिए परिवार, जब बालक जन्म लेता है तो उसके भी वो अपने परिवार के बीच में होता है, ठीक है। तो परिवार से ही अगर देखा जाए तो उसका समाजीकरण शुरू हो जाता है, क्योंकि एक परिवार में कई सदस्य होते हैं जिन्हें वो ना जानता ना पहचानता, लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होता है उनके साथ अपना रिलेशनशिप बिल्डअप करता है, अपने संबंध बनाना शुरू करता है और धीरे धीरे वो चीज़ों को पहचानने लगता है कि ये मेरे चाचा हैं, ये मेरी मौसी है, ये मेरे खाला हैं। तो ये सब चीज़ें क्या हैं, ये ये बच्चा परिवार से ही पहले सीखता है कि ये उसकी बुआ है, ये उसके नाना है। तो ये क्या है, समाजीकरण हो रहा है परिवार से ही। दूसरा है पड़ोस। देखिए, बालक जब पहली बार घर के बाहर निकलता है तो वो अपने आस पड़ोस के व्यक्तियों के साथ इंटरेक्शन करता है। तो ये भी बहुत ज़रूरी है कि उसका पड़ोस कैसा है, कैसे माहौल में वो रहता है और किस प्रकार के माहौल, किस प्रकार के सदस्य उसके पड़ोस में रहते हैं। क्यों? क्योंकि वो भी उसके समाजीकरण पे इम्पैक्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि उनका जो इंटरेक्शन होगा बच्चे के साथ, ठीक है, वो बच्चे पे जिंदगी भर असर करेगा। तीसरा है हमारा विद्यालय। विद्यालय देखिए, अगर सही मायनों में माना जाए तो सबसे इम्पोर्टेंट जो फैक्टर समाजीकरण का होता है वो होता है विद्यालय। यहाँ पर बालक अब बिना अपनी फैमिली के, मतलब छः चार पाँच घंटे जो बिताता है वो बिना फैमिली के, बिना किसी फैमिली मेंबर के समाज के बीच में एक तरीके से वो पहुँच जाता है। हम्म, और नए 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 लोगों से मिलता है, नए नए लोगों से इंटरेक्ट करता है और यहाँ ही से ही अपने संबंध बनाना शुरू करता है, सामाजिक संबंध। देखिए, परिवार में उसके वो संबंध देखा जाए तो वो जन्मजाति ही होते हैं, लेकिन जब वो स्कूल में जाता है तो वो एक तरीके से पहली बार सामाजिक संबंध बनाना शुरू करता है। किसी को अपना दोस्त बनाएगा, कोई उसकी टीचर होंगी, कोई उसका कोई होगा। तो ये क्या है, पहली बार बच्चा इन सब चीज़ों को, और फिर आगे का जो प्रोसेस चलता है ना वो इसी तरीके से चलता है। चौथा है हमारा समुदाय। समुदाय देखिए, अब वो किस समुदाय में रह रहा है, ठीक है। बालक जैसे मान लीजिए कि समुदाय, जैसे कोई मुस्लिम बच्चा है तो वो अपने धार्मिक उसके अनुसार चीजें, उस उस समुदाय के अनुसार चीजें सीखेगा, है। कोई हिंदू बच्चा है तो वो पूजा पाठ करना सीखेगा। तो ये भी बहुत इम्पैक्ट करता है कि बालक का सामुदायिक वो क्या है, समुद वो किस समुदाय में रहता है। पांचवा है हमारा साथी। देखिए, किसी भी बालक का सबसे ज्यादा, देखिए एक एक स्टेज होती है ना जब बालक है ना अनुकरण करके सीखते हैं, अनुकरण मतलब नकल करना है। तो जब साथी समूह में वो पहुँचता है, स्कूल के बाद वो अपने एक साथी समूह बना लेता है और जब उसमें वो पहुँचता है तो देखता है कि और कुछ टाइम बाद है ना वो साथी समूह जैसे उसके दोस्त करेंगे वो भी करना शुरू कर देगा। आप नोटिस कीजिएगा, जैसे अगर आपके घर में कोई छोटे बच्चे हों तो नोटिस कीजिएगा क्या करते हैं ना बच्चे कि उनके दोस्त ने अगर भीम वाली शर्ट पहनी है तो उन्हें भी वही चाहिए। मतलब ये छोटी छोटी सी चीजें होती हैं, लेकिन काफी बच्चों को ये प्रभावित करती हैं। उनके दोस्त क्या करते हैं, उनके दोस्त कैसे पहनते हैं, तो ये चीजें क्या हैं उनको, उनके समाजीकरण को प्रभावित करती हैं।
छठा है हमारा धर्म। देखिए, धर्म हर एक तरीके से बहुत प्रभावित करता है। आपकी धार्मिक मान्यता क्या है, ठीक है। आ, कोई बालक किसी परिवार में जन्म लेता है तो उस परिवार की क्या धार्मिक मान्यता है, किस तरीके से वो धर्म को लेके चलते हैं, हैं और देखा जाए तो संस्कार जो दिए जाते हैं परिवार में वो धार्मिक अनु धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ही दिए जाते हैं। जैसे हिंदू के हिंदू परिवार में अगर कोई बच्चा जन्म लेगा तो वो पूजा पाठ करना सीखेगा, और यहीं अगर कोई मुसलमान परिवार में जन्म लेता है या सिख में जन्म लेता है तो वो उनके अनुसार नमाज पढ़ेगा या फिर गुरुद्वारे जाएगा, जो भी है धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ही काम करना शुरू करता है। तो ये भी बहुत प्रभावित करता है समाजीकरण को। देखिए वंशानुक्रम, वंशानुक्रम कैसे प्रभावित करता है। जैसे किसी का परिवार एक तरीके से मतलब उसके वंश में ना सब आ, हमने लास्ट चैप्टर में जो पढ़ा था जियो परिवार, जियो के एक नामक था जिस वंशानु वंशान वंशज था जिसमें सब चोरी करते थे। तो लास्टली क्या हुआ, उसके सारे वंशज क्या कहते हैं चोर ही बने, मतलब उनमें ये एक तरीके से उनमें ये जीन्स पाए गए कि वो चोर बनने वाले या फिर कोई गलत। तो वंशानुक्रम भी बहुत मायने रखता है। जैसे अगर किसी के पापा या मदर जैसे हैं वैसे ही बच्चे को जीन्स मिलेंगे, वैसे ही बालक का बिहेवियर होगा। अगर वो लोग समाज के प्रति अच्छा व्यवहार करते हैं तो बालक का भी अच्छा होगा। अगर वो उनका एक रवैया समाज के प्रति नेगेटिव है तो बालक का भी ऑटोमेटिकली नेगेटिव होने लग जाएगा। कुछ एलिमेंट्स रहते हैं, कुछ जीन्स ऐसे रहते हैं जो बालक के समाजीकरण को प्रभावित करते हैं। लास्ट हमारा है पालन पोषण। देखिए पालन पोषण कैसे प्रभावित करता है। बच्चे का पालन पोषण किस एनवायरनमेंट में हो रहा है, किस तरीके से उसे ट्रीट किया जा रहा है, हैं। अब देखिए कोई बच्चा है, छोटा बच्चा है, उसे आप लगातार डांटते जाइए तो उसका है ना वो लोगों से इंटरेक्ट करना छोड़ देगा, वो घबराया हुआ रहेगा, चीज़ों को समझ मतलब चीज़ों से भागने की कोशिश करेगा। यहीं अगर आप किसी बच्चे को हर गलती पे भी उसे क्या कहते हैं बिना डांटे उसे समझाते हैं, उसकी चीज़ों को अप्रिशिएट करते हैं, तो यहाँ पर क्या है उसका समाजीकरण बहुत अच्छा होगा। क्यों? क्योंकि उसका पालन पोषण इस तरीके से हो रहा है, ठीक है। तो पालन पोषण भी समाजीकरण को बहुत प्रभावित करता है। देखिए समाजीकरण के प्रकार, समाजीकरण में दो दो तरीके के प्रकार हैं। पहला है प्राथमिक, दूसरा है गौण सामाजिक। इसे हम द्वितीय समाजीकरण भी कहते हैं। देखिए प्राथमिक समाजीकरण, समाजीकरण की इस अवस्था में बालक अपने जीवन की शुरुआत करता है। बालक समाज के माध्यम से ही व्यवहार करना सीखता है। प्राथमिक समाजीकरण के मुख्य अभिकर्ता परिवार और मित्र मंडली। अब देखिए अभिकर्ता का मतलब होता है एजेंट्स, एजेंट मतलब जो कि उस पर बहुत प्रभाव करते हैं। तो ये ये वाला जो है प्रा, प्रा, प्राथमिक समाजीकरण, इसमें क्या है, बालक एक तो छोटा होता है, ठीक है, और समाज के द्वारा ही वो चीज़ों को सीखता है और सबसे ज़्यादा जो प्रभावित करते हैं वो कौन करते हैं उसे, उसका परिवार करता है और दूसरे जो करते हैं वो उसके मित्र मंडली करती है। जैसे मैंने आपको अभी पहले वाले में स्लाइड में बताया कि मित्र मंडली बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है एक टाइम पे आके बच्चों के लिए, ठीक है। उनके जो दोस्त करते हैं उन्हें भी वही चाहिए, उनके दोस्त जो खा रहे हैं उन्हें भी, चाहे वो चीज़ उन्हें पसंद हो या ना हो, लेकिन वो करनी उन्हें है ही। तो ये भी क्या है, समाजीकरण को प्रभावित करते हैं। अब गौण समाजीकरण क्या है, इस इस माध्यम से बालक सामुदायिक नियमों को जानता है और उनको अपने जीवन में अपना अपनाता है। इस प्रकार के सामाजिक माहौल विद्यालय, मित्र और पड़ोसियों के संपर्क में आने के बाद मिलता है। अब देखिए इसमें क्या बोल रहा है ना कि गौण नियम में वो रिलेशनशिप बनाना शुरू करता है। रिलेशनशिप जैसे कि ग्रुपिज्म, ठीक है, अगर हम कहें तो ग्रुपिज्म बनाना शुरू करता है और इस तरीके से ग्रुप्स बनाता है ना कि कि उनके अनुसार वो व्यवहार भी करना सीखता है उन, उसी अनुसार, ठीक है। जैसे उसका ग्रुप होगा तो वो उसी के अनुसार व्यवहार करना शुरू करेगा। और अपनी, और ये कहाँ शुरू होता है, सबसे पहले मित्रों, विद्यालय में, मित्रों में और पड़ोसी, पड़ोसियों के संपर्क में। क्यों? क्योंकि ये एक तरीके से बिल्कुल अनजान लोग होते हैं जो उसके कांटेक्ट में आते हैं, हैं उसके उसके पास रहते हैं, तो उन लोगों से वो व्यवहार करना सीखता है, समाजीकरण की प्रक्रिया को जानता है और सामाजिक सामाजिक संबंधों को बनाना शुरू करता है अपने। देखिए अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि विभिन्न अवस्थाओं में विशिष्ट सामाजिक क्रियाएं। अब देखिए कौन-कौन सी अवस्था में क्या-क्या क्रिया बच्चा करना शुरू करता है। sheshavastha की विशिष्ट सामाजिक क्रिया, sheshavastha में बच्चा कौन-कौन सी क्रिया करता है। अब देखिए इसमें है ये अवस्था कौन कब तक, कब से कब तक चलती है, जन्म से दो वर्ष तक, ठीक है। अब देखिए व्यवहार क्या करता है और उम्र क्या रहती है। ध्यान आकर्षण, ध्यान आकर्षण में बच्चा डेढ़ साल का होता है, डेढ़ साल मतलब एक, एक साल छह महीने। अनुकरण एक साल मतलब अनुकरण मतलब कहें तो जो नकल करना, बच्चा नकल करना कब सीखता है, जैसे कि आप एक साल का बच्चा जब छोटा होता है तो उसकी मम्मा बोलती है ना, बच्चे बोलो मम्मा, ये सब आप बुलवाने की कोशिश करते हो, तो वो क्या है, वो आपको देख के अनुकरण ही तो कर रहा है। तीसरा है निर्भरता, जन्म से दो वर्ष तक। अब देखिए बच्चा जो बिल्कुल निर्भर मतलब कोई भी काम बिना अपने पेरेंट्स के, बिना किसी और इंसान के कोई काम नहीं कर सकता, तो वो अवस्था होती है जन्म से दो वर्ष। इस अवस्था में बालक अपना कुछ भी काम खुद से नहीं कर सकता।
अब तीसरा चौथा है हमारा शर्मीलापन। शर्मीलापन मतलब बच्चे काफ़ी शाइनेस जो होती है ना, शर्माते हैं, लोगों के पास आने से डरते हैं, लोगों से डरते हैं, नए नए लोगों के पास। तो ये कब शुरू होती है? ये होती है उनमें, ये कब से रहती है? तो एक से दो वर्ष तक की होती है। चौथा है, ओ सॉरी, पांचवा है हमारा ईर्ष्या। ईर्ष्या मतलब एक तरीके से जेलेसी। जेलेसी जेलेसी मतलब देखिए एक एक साल में शुरू हो जाती है। इसमें क्या होता है ना, बच्चा जो अपने से छोटे बच्चे या फिर आप किसी भी चीज़ को, इवन अगर उसका टॉय भी है, ठीक है, अगर उसकी मम्मा उसे उसके टॉय को ज़्यादा प्यार, मतलब उसके सामने अगर प्यार कर लेती हैं तो वो जल जलने लग जाता है कि मुझे क्यों नहीं कर रहे, मतलब एक तरीके से अहम की भूमिका हो जाती है। जैसे कि अभी दूसरे में बता रहा है स्वयं प्रेम। स्वयं प्रेम भी एक साल में ही विकसित हो जाता है, बच्चा अपने आप से प्रेम करने लग जाता है और इसी प्रेम के कारण वो दूसरी चीज़ों से, जैसे आप उसे अगर कम अटेंशन देंगे हैं, आप उसके सामने अगर किसी उसके खिलौने को प्यार करेंगे या किसी और बच्चे को प्यार करके देखिए, एकदम गुस्सा हो जाते हैं। तो वो क्या है कि वो चाहते हैं कि सारा प्यार सिर्फ उन्हें दिया जाए, तो वो क्या है, वो स्वयं प्रेम की भावना है और जिसके कारण ईर्ष्या भी उनमें उत्पन्न हो जाती है। अब देखिए सहयोग की भावना, सहयोग की भावना जैसे कि इसमें क्या डेढ़ साल में बच्चा सहयोग करना, जैसे उसकी मम्मा कुछ कर रही हैं तो क्या वो कुछ उठाने की कोशिश करेगा, देने की कोशिश करेगा, अपनी चीज़ों को शेयर करने की कोशिश करेगा। हम्म आप उसे बिस्किट दीजिए तो वो आपको भी देगा। तो ये ये एक, ये कब शुरू हो जाता है? ये डेढ़ साल में बच्चे का शुरू हो जाता है। अब देखिए पूर्व बाल्यावस्था की विशिष्ट सामाजिक व्यवहार। अब देखिए इसमें दो से छह वर्ष की आयु तक के व्यवहार की बात की गई है। व्यवहार और उम्र। खेल, देखिए खेल मतलब बच्चा खेलना कब शुरू कर देता है? खेलना अगर देखा जाए तो वो जन्म से ही शुरू कर देता है, लेकिन जैसे समाजिकरण की बात हो रही है तो समाज के बीच में वो कब खेलना शुरू कर देता है, तो वो होता है दो से पाँच वर्ष। मित्रता, मित्रता वो दो वर्ष के बाद स्टार्ट कर देता है, लोगों से इंटरेक्ट करना शुरू करता है, अपने दोस्त बनाना शुरू कर देता है। तीसरा है अनुकरण। अब देखिए एक अनुकरण की एक ऐसी अवस्था है ना जो कि बहुत चलती ही चलती हर हर स्टेज में, ये बंद कब होती है? बहुत टाइम बाद बंद होती है। अब देखिए अनुकरण में क्या करता है कि जैसे उसके दोस्तों ने कुछ टी शर्ट पहनी, भीम वाले, उनके पास कोई खिलौना है, हैं उनके पास कोई टॉय है, तो वो भी जिद करते हैं उनकी नकल करने की, तो उन्हें भी वही चाहिए, ठीक है। निषेधात्मक मतलब, निषेधात्मक मतलब नेगेटिविटी। नेगेटिविटी कब शुरू हो जाती है बच्चों में? दो से पाँच वर्ष। अगर आप देखिए आप उन्हें, आप उनकी विश नहीं पूरी करिए तो वो एकदम से नेगेटिव रोने लग जाते हैं, चीजें तोड़ने लग जाते हैं, तो ये क्या है, ये नेगेटिविटी है। चौथ हाँ, पांचवा है हमारा आक्रामक आक्रामकता, ठीक है। आक्रामकता मतलब कि एकदम से एग्रेसिव हो जाते हैं। तो ये ये जो स्टेज रहती है ना, ये दो से छह वर्ष के ही अंदर मतलब कभी भी शुरू हो जाती है, मतलब कई बच्चों में जल्दी हो जाती है तो कई में कम। तो इसलिए मैंने इसके बाद की, और आगे भी आपको अब एज वाइज नहीं, मतलब उम्र नहीं मिलेगी। तो आक्रामकता मतलब बहुत जल्दी एग्रेसिव हो जाते हैं, ठीक है, और गुस्सा करने लग जाते हैं। तीस छठा है हमारा प्रतियोगिता। प्रतियोगिता मतलब कंपटीशन। कंपटीशन की भावना कब शुरू हो जाती है उनमें? अप्रॉक्स, यही अप्रॉक्सीमेट ही चलता है। अप्रॉक्सीमेट मतलब चार से छह वर्ष की आयु में इनमें प्रतियोगी प्रतियोगिता शुरू हो जाती है। सातवां है सहयोग। सहयोग की भावना देखिए, अब यहाँ पर सहयोग की भावना क्या होगी कि वो सहयोग करना शुरू कर देते हैं, जैसे अपने दोस्तों को हेल्प करेंगे, अपनी मम्मा को हेल्प करेंगे, अपने पापा को हेल्प करेंगे। तो ये क्या है, ये छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जो कि इस अवस्था में बिल्डअप होना शुरू हो जाती है। सहानुभूति मतलब इमोशनली अटैच हो जाना किसी के साथ, हम्म जैसे कोई अगर रो रहा है तो उसे देख के उसे चुप कराना, ठीक है। आप देखिए दो से छह साल के बच्चे थोड़ा चीज़ों को समझने लग जाते हैं। अगर उसकी मम्मा उसके सामने रो रही है या उसके टॉय को अगर गिर गया तो उन्हें ना उनसे सहानुभूति करते हुए देखिएगा, वो क्या करते हैं, इसे चोट लग गई, मम्मा आप रोइए मत। ये क्या है, ये सहानुभूति ही तो कर रहे हैं, जबकि बच्चा अभी इतना छोटा है कि वो चीज़ें नहीं समझता कि उसकी क्या दिक्कत है क्या नहीं, लेकिन वो अपनी मम्मा से सहानुभूति कर रहा है, ठीक है, अपने टॉय से कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें। अब हमारा आ गया उत्तर बाल्यावस्था, ये होती है छह से बारह वर्ष तक। अब इसमें व्यवहार की बात करेंगे क्योंकि एज के बारे में, क्योंकि ये कभी भी शुरू हो जाता है, छह से बारह वर्ष की आयु में कभी भी शुरू हो जाता है किसी। देखिए सामुदायिकता, सामुदायिकता मतलब ग्रुपिज्म, ठीक है, इस अवस्था में बच्चे ग्रुपिज्म शुरू कर देते हैं। ग्रुपिज्म मतलब दोस्त एक तरीके से ग्रुप बना लेंगे, हैं अपना। दूसरा है समूह प्रेम। अपने देखिए बच्चे इस एज में बच्चे बहुत ज़्यादा मतलब अपने दोस्त, अपने दोस्त को, अपने, अपने चीज़ों को प्यार करना शुरू करते हैं। तीसरा है यौन विरोध। यौन विरोध जैसे कि अगर अपोजिट जैसे लड़कियां हैं, हैं और लड़के हैं, तो लड़के लड़कियों का विरोध करते हैं, लड़कियां लड़कों का विरोध करती हैं। तो इस अवस्था में शुरू होती है यौन विरोध, मतलब एक दूसरे का विरोध करना शुरू कर देते हैं कि इसे क्यों कर रहे हो आप और मुझे क्यों नहीं कर रहे हैं। जैसे अगर कोई घर में कोई बच्चे दोनों से सिमिलर एज के हैं तो दोनों में ही क्या होगा, इस एज में छह से बारह वर्ष की उम्र में बच्चे विरोध करने से लग जाते हैं कि आप इसको क्यों दे रहे हो, मुझे क्यों नहीं दे रहे हैं, या फिर दीदी को ही ऐसे क्यों देते हो, हैं, मुझे क्यों नहीं देते। तो ये क्या है, यौन विरोध। एक तरीके से वो लड़की है मैं लड़का हूँ, ये चीज, ये भावना कब आती है उनमें, छह से बारह वर्ष की। नेतृत्व, नेतृत्व मतलब आ, एक तरीके से लीडरशिप लीडरशिप करना लीडरशिप करना के मतलब अपने आप को एक तरीके से इतना समझना और दूसरों को दूसरों को समझाने की कोशिश करना। देखिए, जब बच्चे छोटे होते हैं, इस छः से बारह वर्ष की उम्र में जब छोटे होते हैं तो वो क्या करते हैं ना कि चीज़ें समझा, अपने अकॉर्डिंग चीज़ें समझाने की कोशिश करते हैं। जैसे उनकी स्कूल में अगर लड़ाई हो गई है तो वो अपने अकॉर्डिंग मम्मा ये हुआ था, वो हुआ था। और जैसे कोई बात उन्हें अगर कोई पार्क में अगर कोई चीज़ देख ली तो वो भी चीज़ है। तो ये क्या ये क्या होता है, उनमें नेतृत्व की भावना विकसित मतलब लीडरशिप की भावना विकसित हो जाती है। सहयोग की तो भावना उनमें विकसित हो ही जाती है, जो कि हमारी sheshavastha से ही होती है। अब यहाँ पर जो नई बात होती है वो होती है सहन शक्ति। अब देखिए छह से बारह वर्ष की एज में बच्चे हैं ना, चीज़ों को सहन शक्ति, देखिए एक balyavastha में जब बच्चे होते हैं ना, sheshavastha बाल्यावस्था, कहीं भी आप देखिए उन्हें नहीं दोगे ना आप कोई चीज़ तो वो लेट के शुरू कर देते हैं, ठीक है, लेट जाएंगे रास्तों में, लेट जाएंगे, जिद करेंगे। लेकिन अगर आप इस एज की ग्रुप, इस एज ग्रुप को देखिए तो बच्चे ना समझने लग जाते हैं कि नहीं, अगर वो रोएंगे तो उनकी इंसल्ट हो जाएगी, है ना। तो ये सारी चीजें क्या है, थोड़ा सा वो सहन शक्ति आ जाती है उनमें इस एज में। kishoravastha, kishoravastha में सामाजिक विकास की, विकास समूह का सदस्य हो, होगा। अब देखिए इसमें क्या है, इसमें क्या क्या व्यवहार करना शुरू करते हैं, क्या क्या क्रियाएं करते हैं। ये पहले तो बारह से अट्ठारह वर्ष तक होती है। सामाजिक संबंधों की स्थापना, यहाँ पर बिल्कुल तरीके चीज़ों को समझने लग जाते हैं, अच्छा बुरा सब जानने लग जाते हैं, और यहीं से सामाजिक संबंधों की स्थापना शुरू होती है। सामाजिक चेतना का विकास होता है, सामाजिक रुचियां उनमें विकसित हो जाती है, स्पर्धा और प्रतियोगिता मतलब कंपटीशन, हम्म जीत, जीत और हार एक तरीके से वो शुरू हो जाती है। सामाजिक परिपक्वता, सामाजिक परिपक्वता मतलब कि समाज में अच्छी चीजें, एक्सेप्टेबल चीजें क्या हैं और नॉन एक्सेप्टेबल चीजें क्या हैं, वो चीजें ये समझने लग जाते हैं। जैसे कि चोरी करना गलत है तो ये चीजें उन्हें पता चल जाती हैं कि चोरी करना गलत है, हैं। तो ये क्या है, सामाजिक परिपक्वता आ जाती है उनमें। दूसरा वो जो लास्ट है वो मित्रता तो होती है ही, मित्रता तो, और ये लास्ट जो है हमारा आक्रामकता। आक्रामकता का मतलब देखिए, अब इस एज में ना काफी बच्चों में चेंजेस आ रहे होते हैं, तो वो चेंजेस की वजह से है ना काफी अग्रेसिव हो जाते हैं बच्चे, हैं, चीजों को समझ नहीं पाते कि उनके साथ ही क्यों हो रहा है। तो यहाँ आक्रामकता दोबारा से आ जाती है और बच्चे चीजों को ना समझने की कोशिश करते हैं कि उनके, उनके साथ ही ये क्यों हो रहा है, वो ये बॉडी में जो चेंजेस हो रहे हैं या जो भी फिजिकल चेंजेस उनके बॉडी में होते हैं, तो ये चीज।
अब देखिए समाजीकरण की प्रक्रिया के मुख्य अभिकर्ता, अब मुख्य अभिकर्ता मतलब एजेंट्स। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट जो होते हैं अभिभावक, अभिभावक मतलब माता पिता। अब देखिए माता पिता जिस तरीके से बच्चे को ढालेंगे उस तरीके से बालक का समाज के प्रति एक रवैया विकसित होता है। दूसरा होता है हमारा अध्यापक। अध्यापक का मतलब, अध्यापक जो होते हैं, देखिए जब बालक अध्यापक, अध्यापक का क्या रोल होता है, देखिए पहली बार बालक जब समाज में पहुंचता है तो अध्यापक एक अहम भूमिका निभाता है उसे समाजीकरण, उसे सामाजिक बनाने के लिए। तो इसलिए अध्यापक की भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तीसरा है हमारा मित्र मंडली। मित्र मंडली हम डिस्कस कर ही चुके हैं कि मित्र मंडली क्यों इम्पोर्टेंट है बालक के लिए। चौथा है हमारा, क्योंकि बालक एक सर्टेन टाइम के बाद है ना, उसके लिए एक उसके जो फ्रेंड्स हैं, उसका फ्रेंड सर्कल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है उसके चीज़ों को सीखने में। क्यों? क्योंकि इस टाइम में जो होता है ना, बालक जो करता है, जो भी करता है वो अनुकरण करके सीखता है। अनुकरण कैसे? कि नकल कर करके, जैसे मम्मी की नकल करेगा या फिर आ, या फिर अपने मित्रों के नकल करेगा कि उसके पास अगर ये टॉय है तो मुझे भी चाहिए, ये चीज़ है तो ये भी चाहिए। खेल के मैदान, अब देखिए खेल के मैदान भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चा कौन-कौन से खेल खेलता है और कि, किस तरीके से एक तरीके से नए-नए लोगों से इंटरेक्ट करता है, ठीक है। आप एक बच्चे को लेके चले जाइए पार्क में, थोड़ी देर बाद देखिएगा कि वो नए-नए लोगों से इंटरेक्ट करना शुरू कर देता है, नए-नए बच्चों से इंटरेक्ट करना शुरू कर देता है। तो इसलिए खेल के मैदान भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। चलिए तो ये वीडियो हमारी ख़त्म हो गई है, और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और थोड़ा सा कॉर्पोरेट कीजिए कीजिएगा क्योंकि स्पेलिंग्स मिस्टेक हो जाती हैं, थोड़े से एरर्स आ जाते हैं और बहुत <laughs> मेहनत लगती है इसे बनाने में। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अगर थोड़ी भी यूज़फुल लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और हमारे चैनल पे ये सारी सीरीज़ चल रही हैं जिसमें कि अब नेक्स्ट हमारा फिफ्थ चैप्टर होगा जो कि मैं कल कराऊंगी। चलिए तो चलते हैं, thank you.